तो सच सच बताइए, क्या ये खाने को देख के आपको लग रहा है कि मैं यहाँ पे veg थाली लेके बैठी हूँ? नहीं ना, कोई नहीं कहेगा कि थाली वेजिटेरियन है। देखने से और टेस्ट में भी पूरा नॉन veg का टेस्ट है, चिकन का टेस्ट है। मैं आपको आगे चल के बताऊंगी कि ये क्या है। बस आप ईमानदारी से बताइए कि ये पूरी तरह से लग रहा है ना नॉन veg थाली और non veg look, non veg खाना। लेकिन मैं आपको बता देती हूँ, ये पूरी तरह से veg है और इस veg में पूरा टेस्ट आ रहा है नॉन veg का, मतलब चिकन का टेस्ट आ रहा है। बिल्कुल चिकन कोई ऐसे समझ ही नहीं पाएगा कि ये चिकन नहीं है। आज मैं ऐसी ही एक रेसिपी आपके साथ शेयर करने वाली हूँ जिसमें आपको पूरी तरह से चिकन का टेस्ट आएगा। बहुत ही साधारण, बहुत ही सिंपल रेसिपी है, एकदम नॉर्मल तरीके से बना हुआ यह डिश आपको बहुत ही अच्छा लगेगा जब भी आप इसे ट्राई करेंगे। तो ये खाना आपको देख के ही लग रहा होगा कि मैं यहाँ पे चिकन और चावल खा रही हूँ, जबकि ऐसा नहीं है। ये चिकन चावल नहीं है, एक veg सब्जी है जो मैं चावल के साथ खा रही हूँ पूरे मज़े लेकर। बिल्कुल चिकन का टेस्ट आ रहा है। तो चलिए मैं आपको बताती हूँ, आगे दिखाती हूँ कि ये क्या है और मैंने इसे कैसे बनाया। तो हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ Ranjana और मेरे चैनल में स्वागत है आपका। तो सुबह सुबह ब्रेकफास्ट भी मैं आपके साथ शेयर कर देती हूँ। ये रहा मूंग का दाल का चीला। मैंने हरा मूंग, मतलब जो छिलके वाली मूंग दाल होती है, उसके साथ थोड़ा सा चावल मिला के भिगो के पीस के ये चीला तैयार किया है, जो काफ़ी healthy होता है और घर में हर एक मेंबर को बहुत पसंद आता है। यहाँ पे वाशु नाश्ता कर रहे हैं और उनको एकदम गर्मा गर्म क्रिस्पी क्रिस्पी चीला चाहिए होता है, बिल्कुल तवे से एकदम उतार के। तो आप ये ट्राई मत करिएगा, किसी प्लेट में लेके आइएगा। तो वाशु यहाँ पे फुल्ली मज़े लेकर नाश्ते कर नाश्ता कर रहा है। उसे ये चीला बहुत पसंद है, काफ़ी healthy भी होता है, तो मुझे भी अच्छा लगता है जब बच्चे अगर ऐसा कुछ healthy खाना पसंद से खाएं तो। और सामने चल रहा है टीवी, जो मैं भी नहीं मना कर सकती क्योंकि बच्चों को नाश्ते के समय या ब्रेकफास्ट के समय तो अक्सर स्कूल में ही होता है, तो छुट्टी के दिन एक दिन अगर ये अपने हिसाब से कर रहे हैं तो फिर मैं भी मना नहीं करती हूँ। तो बहुत ही इंजॉय लेकर वासु यहाँ पे नाश्ता कर रहा है। तो अब बारी आती है हमारी मेन रेसिपी की। ये देखिए सुपर tasty यमी चिकन का टेस्ट, जो कि पूरी तरह से veg है। तो ये है मेन इंग्रेडिएंट्स, एक तरह का मशरूम का वैरायटी है, ये ऑयस्टर मशरूम है जिसे आप लोग भी बहुत ही अच्छे से जानते होंगे। अब ये हर जगह सब्जी मार्केट में मिलने लगी है। तो ऑयस्टर मशरूम है जिसमें बहुत ही ज़्यादा हाई प्रोटीन होता है, बहुत healthy होता है और ये बहुत ही ज़्यादा tasty होता है। अगर आप इसे नॉर्मल चिकन के तरीके से बनाएंगे तो इसमें आपको पूरा चिकन का टेस्ट मिलेगा। तो ये है ऑयस्टर मशरूम जो 250 ग्राम मैंने लिया है और आप देख सकते हैं इस तरह से ये मिलता है।
छत्तेदार जो मशरूम होता है उस तरह से इस तरह पंखुड़ियाँ होती हैं इसमें, जिसे आपको बहुत ही अच्छे से धो के साफ़ करना होगा। ऑयस्टर मशरूम जनरली सब्जी मार्केट में अब मिलने लगा है, इसकी भी खेती होती है, फॉर्म होता है छोटा-छोटा, लोग इस इससे भी उपज करते हैं और मार्केट में बेच बेचते हैं। तो ये बहुत ही ज़्यादा healthy होता है, इसलिए लोग इसे खाना बहुत ही पसंद करते हैं और साथ में tasty भी। तो इस तरह से इसे धो के साफ़ करके आपको इतने छोटे-छोटे टुकड़ों में पहले कट कर लेना है। ये देखिए, साथ ही कुछ लहसुन और प्याज, बेसिक जो भी चीज़ें सब्जी में डलती है सिर्फ वही सामानों से हम आज इसे बनाएंगे, कोई भी अलग से इसका टिटिम्मा नहीं है। अदरक, लहसुन, प्याज और जो मसाले होते हैं, गरम मसाला वगैरह, वही सब डलेगा और कुछ एक्स्ट्रा इसमें ऐसा अलग से कोई मसाला नहीं। तो मैंने यहाँ पे एक कुकर चढ़ा लिया है और डालती हूँ मैं उसमें दो बड़े चम्मच सरसों का तेल। शुद्ध सरसों के तेल में मैं इसे बना रही हूँ और सरसों का तेल जब भी आप यूज़ करें तो पहले उसे खूब अच्छे से तेज़ गर्म होने दें, धुआं निकलने तक। तो ये देख सकते हैं यहाँ पे बहुत ही तेज़ धुआं निकलने लगा है। मैंने यहाँ पे गैस का फ्लेम बंद कर दिया क्योंकि तेल बहुत ही ज़्यादा गर्म हो गया था। तेल में फटाफट से हम डालेंगे जीरा, लाल खड़ा मिर्च और तेज़पत्ता। दो बड़ी इलायची यहाँ पे डाला है मैंने, साथ में दो छोटे टुकड़े दालचीनी के, चार पांच हरी इलायची और तीन चार लौंग, मतलब एक खड़े गरम मसाले जो हमें तेल में ही डालना है। उसके बाद मैंने यहाँ पे जो दो बड़े प्याज रखा था उसे कट करके डाल दिया है। चॉप करना है आपको बारीक और इसे इस तरह से कुकर में डाल के हम प्याज को बहुत ही अच्छे से भून लेंगे। तो ये देखिए, बहुत ही आसानी और सिंपल ट्रिक से इस सब्ज़ी को बनाना है, लेकिन आप जब इसे बनाएंगे और खाएंगे ना तब आपको लगेगा कि कुछ तो इसमें बात है। और अगर आप नॉनवेज खाना छोड़ दिए हों और आपको फिर से चिकन की याद आ रही हो, खाने का मन कर रहा हो, लेकिन आप वेजिटेरियन बने रहना चाहते हैं तो ट्राई करिए इस रेसिपी को, बहुत अच्छा लगेगा। प्याज हल्का पिंक हो गया है, मैं इसमें अब डालूंगी अदरक, लहसुन और हरी मिर्च का पेस्ट। तो ये मिक्सर ग्राइंडर लेके ना मैं बहुत खुश हूँ, मैंने इसका रिव्यू डाला है अपने चैनल पे। बॉच का ये मिक्सर ग्राइंडर है जो अभी अभी मैंने लिया है यार। इसमें थोड़े से भी ना चार छः लहसुन की कलियाँ और हरी मिर्च भी बहुत ही आसानी से पिस जाती है। सबसे बड़ा प्रॉब्लम मेरा पहले था कि थोड़े से मसाले ना पिसते ही नहीं थे किसी भी जार में। तो इसकी जो चटनी वाली जार है ना उसमें बहुत अच्छे से थोड़े से मसाले भी पिस जाते हैं। तो अदरक लहसुन का पेस्ट डालने के बाद थोड़ा सा भुनने के बाद मैंने यहाँ पे हल्दी और नमक भी डाल दिया है और इन सबको आपको मीडियम फ्लेम पे भूनना है। यहाँ देखिए आप, मैंने मशरूम को छोटे-छोटे टुकड़ों में तोड़ लिया है और इसे भी बहुत ही अच्छे से आपको वॉश कर लेना होगा।
इनके जड़ों के पास भूसी लगी होती है, उसे ध्यान से आपको हटाना होगा, क्योंकि ये जो खेती होती है ना भूसे में होती है। तो इस तरह से भूसा या पुआल जो भी आप बोलते हो वो जड़ों में लगी होती है। जब ये तोड़ के देते हैं तो तो जड़ें पहले से आप इसे कट करके निकाल दीजिएगा, फिर इसे धो धो के साफ़ कर लीजिएगा। फिर दे देखिए प्याज के साथ मशरूम हमने डाल दिया है। यहाँ पे मैं आपको अपनी एक बात बताती हूँ, मैं पूरा जग ग्लास सॉरी ये जो पानी का जग है भर के रात में ही रख लेती हूँ और सुबह उठ के इसे किचन के पास, गैस के पास रखती हूँ, ताकि मेरी नज़र इस पे पड़ती रहे और मुझे ये रहे कि पूरा जग का पानी मुझे पीना है। हेल्थ के लिए मैंने ये नया नया ट्रिक आजमाया है कि एक जग पानी पूरा मुझे थोड़ी थोड़ी देर में पीना है, तो इसे मैं अपने सिर पे मतलब कि किचन के <laughs> काउंटर पे ही रखी रहती हूँ ताकि दिखता रहे और तांबे के जग का पूरा पानी मैं फिनिश करूँ। सुना है पानी पीना बहुत अच्छा होता है, तो मैंने ये ट्रिक आजमाया है, तो मैं इसे सामने रखी रहती हूँ जग। तो ये देखिए यहाँ पे मशरूम डालने के बाद, क्योंकि इसमें हल्दी नमक भी है, तो ये बहुत ही अच्छे से गल जाता है। बहुत ही जल्दी इसमें से पानी निकलने लगता है क्योंकि मशरूम में बहुत पानी होता है। दूसरी तरफ मेरा यहाँ बन रहा है चावल, क्योंकि सबको तो रोटी पसंद है, मुझे चावल ज़्यादा पसंद है, तो ये चावल दूसरी तरफ मेरा बनना शुरू हो गया है, क्योंकि ये सब्ज़ी मैं खाने वाली हूँ चावल के साथ, जो कि ऑसम टेस्ट होता है, मैं आपको बता नहीं सकती। तो ये सब्ज़ी यहाँ पे आ, बनी रही है। ये पानी पहले आपको सूखा सूखते तक भूनना है इसको। देखिए कितना ज़्यादा पानी हो गया और मशरूम की क्वांटिटी कितना कम हो गया, बहुत ही ज़्यादा गल के ये बहुत कम हो जाता है। तो ये देखिए अब तो यहाँ पे इसे अच्छे से हाई फ्लेम पे भून लीजिए। हाई फ्लेम पे करेंगे तो जल्दी सूख जाएगा पानी। तो यहाँ देखिए मशरूम बहुत ही अच्छे से भून चुका है। तो अब हम बाकी के कुछ मसाले इसमें डाल देंगे। पानी इसका सूख चुका है। बाकी के मसालों में आपको यहाँ पे डालना होगा धनिया पाउडर एक छोटा चम्मच, थोड़ा सा इसमें डालना है काली मिर्च पाउडर और भुना हुआ जो काली मिर्च मैं मैं मतलब भून के काली मिर्च पीसती हूँ थोड़ा सा, तो वो डाला है, और जीरा पाउडर। तो भुना हुआ काली मिर्च और जीरा पाउडर मैंने डाल दिया है, धनिया पाउडर डाल दिया है। और अब इसमें मिलाऊंगी मैं एक चम्मच, एक छोटा चम्मच गरम मसाला पाउडर। घर का गरम मसाला पाउडर आप चाहें तो इसमें चिकन मसाला पाउडर डाल सकते हैं, जो मार्केट में चिकन मसाला आता है आप उसको डालिए। फिर देखिए आप इसको समझ ही नहीं पाएंगे चिकन खा रहे हैं या फिर ये मशरूम है। तो इस तरह से आप सारे मसालों को डाल के भून दीजिए। और ये देखिए इसका टेक्सचर कुछ इस तरह से दिखेगा। मसाला थोड़ा सा भून, जो भून जाए तभी आप इसमें पानी डालिएगा, क्योंकि मसालों का भी फ्लेवर तभी आता है जब वो थोड़े अच्छे से भून जाएँ। तो आप देख सकते हैं मसाला भूनने के बाद कितना अच्छा बन गया है। मैं आपको एक बात बताऊँ, मैं सूखा भी इसे थोड़ा सा निकालने वाली हूँ क्योंकि ये सूखे मतलब इस तरह से भुजिया टाइप बहुत अच्छा लगता है। उसके बाद मैंने यहाँ पे डाला है आधा ग्लास पानी। आधा ग्लास पानी इसलिए क्योंकि हमें इसकी ग्रेवी थोड़ी सी थिक टाइप की रखनी है, लटपटी टाइप की। और फिर आप उसमें लगा दीजिए सीटी। बस एक सीटी आपको कुकर में देनी होगी इसे और उसके बाद गैस का फ्लेम बंद कर दीजिए। तो ये बस अब रेडी हो गया है। तो यहाँ पे गैस का फ्लेम बंद हो चुका है और अब हम कुकर को ठंडा होने देंगे। बस हमारी ये सब्ज़ी रेडी हो चुकी है सर्व करने के लिए। मैंने यहाँ पे कुकर खोल दिया है और आप देख सकते हैं इसका टेक्सचर यमी सा लुक आ गया है ना, पूरा चिकन का लुक है। तो इसे बस अब आपको सर्व करना है और फिर खा के बताना है कैसा बना। तो यहाँ पे फटाफट से मेरी रोटियाँ भी तैयार हो गई हैं क्योंकि रोटी के साथ भी बहुत अच्छा लगता है। तो जिन्हें रोटी के साथ खाना है उनके लिए प्लेट यहाँ पे रेडी हो चुकी है। मेरे यहाँ पे फुलके तैयार हो गए हैं। ये ना सादा रोटी के साथ ज़्यादा अच्छा लगता है, पूरी पराठे से ज़्यादा इसे प्रिपेयर करते हैं सादा रोटी के साथ, तभी पूरा टेस्ट आता है सब्जी का। तो ये देखिए रोटी और सब्जी की प्लेट लग चुकी है और जिन्हें पसंद है वो ये प्लेट लेंगे। मैं तो इसे खाने वाली हूँ चावल के साथ और सच में इसे खाने का जो मज़ा है ना वो आपको खाने के बाद ही पता चलेगा। तो ट्राई करिएगा इस रेसिपी को, बहुत ही अच्छा लगता है, घर में सबको पसंद आएगा, बड़ों से लेकर छोटे तक का। कैसी लगी रेसिपी मुझे कमेंट करके बताइएगा। मिलती हूँ मैं आपके साथ अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक खाते रहें, खिलाते रहें और स्वस्थ रहें।